देखिए, आज का हमारा लास्ट टॉपिक है c language का filehandling, और लगभग हमने सी के सभी टॉपिक जो है वो कवर करे हैं, उससे रिलेटेड MCQ भी करे हैं। और आज हम लोग filehandling पहले टॉपिक करेंगे, फिर एक जो है उसके अंदर हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसे हम लोग इससे रिलेटेड MCQ करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग। अब देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है कि filehandling होती क्या है। तो filehandling होती क्या है? filehandling होता है कंसोल ओरिएंटेड, मतलब जिसमें हम लोग टर्मिनल या कीबोर्ड स्क्रीन पे अगर हम लोग काम करते हैं वो हमारी filehandling कहलाती है। और प्रिंटफ, जैसे आप स्कैनएफ करते हो तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि आप डेटा को कीबोर्ड से ले रहे हो। और प्रिंटफ आप जब करते हो तो इसका मतलब आप डेटा को स्क्रीन पर प्रिंट कर रहे हो। सूटेबल है छोटे वॉल्यूम ऑफ डेटा के लिए, कम वॉल्यूम अगर है डेटा का तो उसके लिए बढ़िया रहता है। डेटा लॉस्ट जो है वो आपका नहीं होता। प्रोग्राम अगर रन हो गया है और उसके बाद आपने बंद कर दिया तो उसका आउटपुट आपके पास सेव रहता है। लार्ज डेटा वॉल्यूम आप सेव कर सकते हैं, फिजिकल एक्सपेरिमेंट हो गए, फ्लेक्सिबल अप्रोच होगी स्टोर करवाने के लिए, और कंसेप्ट ऑफ फाइल आ गया। फाइल जो है वो आपके हार्ड डिस्क के अंदर स्टोर रहती है और इसके अंदर हम उसको नाम देना फाइल को, उसको ओपन करना, रीड करना, राइट करना और क्लोज करने का काम हम लोग करते हैं। सबसे पहली जो बात है कि फाइल आखिर होता क्या है, जहां पे हम डेटा को परमानेंटली स्टोर करते हैं वो हमारी फाइल्स होती है। सेम सेट ऑफ डेटा जो है वो हम लोग फीड कर सकते हैं इनपुट का एज इट इज, कहीं ना कहीं हम उसको स्टोर करवा के फाइल के अंदर रख सकते हैं। होता यही है कि अगर आपका large volume of data output होता है तो स्क्रीन पर दिखाना क्या होता है, मुश्किल होता है, तब आप उसे filehandling के द्वारा शो करवा सकते हैं और साथ ही साथ आप जो है उसे बाद में भी प्रोसेस करने के बाद में भी देख सकते हैं। दो तरह की फाइल रहती है, अगर आप ढंग से सुन रहे हैं ताकि आपको MCQ करने में दिक्कत ना आए। एक तो होती है डेटा फाइल होती है जो डेटा को स्टोर करती है और जिसमें हमारे, अ, डेटा को बाइनरी मोड में वो स्टोर करता है। और इसी तरह से एक टेक्स्ट फाइल होती है हमारी। तो दो तरह की फाइल होती है। टेक्स्ट फाइल देखो क्रिएट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं, परमानेंटली स्टोर करते हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर करता है ये। तो मेनली दो तरह की फाइल होती है, मैं आपको बताना चाहूंगा। एक बाइनरी फाइल होती है और एक जो है वो आपकी टेक्स्ट फाइल होती है। बाइनरी फाइल जीरो वन के रूप में होती है और स्ट्रीम आपकी कहलाती है, सीक्वेंस ऑफ बाइट्स उसके अंदर रहती है और उसके एंड में एंड ऑफ फाइल मार्कर पाया जाता है। और इसी तरह से अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें फाइल का pointer की हमें जरूरत पड़ती है उसको एक्सेस करवाने के लिए। अब अगर हम लोग बात करें तो अलग-अलग जो डेटा है वो एक स्ट्रीम के रूप में हमारा स्टोर हो रहा है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी का उपयोग वो ले रहा है, और डेटा जो भी हमारा स्टोर होता है filehandling के अंदर वो हमारा सीक्वेंशियली स्टोर होता है। एक डेटा होता है मेटा डेटा, हम लोग जिसको बोलते हैं डेटा अबाउट डेटा होता है वो हमारा, और कैसे स्टोर करता है देखिए ये हमारा हेड pointer हो गया, फिर हम लोग नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, फिर इस तरह से आगे से आगे डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं उससे बाहर आने के लिए तो हाँ, हम लोग इमरजेंसी एग्जिट का भी यूज कर सकते हैं। उसके लिए एग्जिट function होता है जो कि S T D lib header file में पाया जाता है। एग्जिट माइनस वन हो गया, और इसी तरह से रिटर्न माइनस वन भी होता है मेन रूटीन में भेजने के लिए। अब एक प्रोग्राम को आप देखिए, मैंने कहा file pointer F P T R है, करेक्टर फाइल नेम आपने फाइल टू डॉट एक फाइल का नाम दिया, उसी फाइल के नेम को आपने ओपन किया किस मोड में, डब्ल्यू मोड में लिखने के लिए आपने उसको ओपन किया है। अगर वो नल है it means वो फाइल आपके ओपन नहीं हुई है और वो आपको कह देगा कि फाइल ओपन नहीं हुई। मतलब कोई भी फाइल को आप नाम दे, उसको किसी ना किसी मोड में ओपन करें, अगर वो फाइल ओपन नहीं हो रही है तो वो आपको एरर दे देगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है exit minus one, F print F क्या होता है, प्रिंट एफ स्कैन एफ की तरह ही होता है। इसका जो फर्स्ट जो आर्गुमेंट है वो फाइल pointer होता है। जैसे आपने लिखा, अ, एफ ओपन करके फाइल को ओपन किया डब्ल्यू मोड में, एफ पी टी आर ये फाइल का pointer है। देखिए एफ पी टी आर आपने यहाँ पे फाइल का pointer बनाया है, फाइल को ओपन किया और फिर उस एफ पी टी आर को लिख के आपने हेलो वर्ल्ड लिखा तो फाइल के अंदर जाके क्या हो जाएगा, स्टोर हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप पढ़ना चाहते हैं तब आप यूज करते हैं एफ पी टी आर नल, और इसी तरह से एफ स्कैन एफ जो है वो भी फाइल का नाम यहाँ देते हैं और यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के datatype के अकॉर्डिंग उसका परसेंटेज डी हो गया, क्योंकि दोनों जो वेरिएबल है वो इंटीजर टाइप के वो एक्सेस कर रहा है, तो आगे आगे फाइल pointer का नाम दिया जाता है। चलिए हम आगे चलते हैं, और इसका मतलब 20 और 30 दो वैल्यू इसने ले ली और ये हमारा इनपुट हो गया डेटा। हम एफ गेटस से भी फाइल को डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। एफ गेटस हमने किया line 1000 F P T R not equal to, जब तक क्या ना हो जाए, नल ना हो जाए, तो फाइल से स्ट्रिंग को एक्सेस करेगा, 1000 कैरेक्टर, अ, पर लाइन के अकॉर्डिंग एक्सेस कराएगा। जब तक, कब तक करेगा, जब तक नल ना हो जाए। लाइन में डालता जाएगा और लाइन को क्या करता जाएगा, प्रिंट भी करता जाएगा। ये हो गया हमारा एफ गेटस फाइल से स्ट्रिंग को लेने के लिए। ढंग से सुनिएगा क्योंकि इसी के बेस पर हम लोग जो है क्या करेंगे, MCQ करेंगे। और नेक्स्ट देखें, एफ गेटस हो गया हमारा। एफ गेटस के बाद में हम लोग नेक्स्ट जो चीज़ है वो करते हैं एफ क्लोज। फाइल को हम लोग क्लोज भी कर सकते हैं अगर फाइल नहीं मिलती है तो लास्ट में आप एफ क्लोज लिखकर फाइल pointer का नाम आप दे देंगे। अब चले ये फाइल को ओपन किया, ये फाइल को एक्सेस किया और ये लास्ट फाइल को क्या कर दिया हमने, क्लोज कर दिया। क्या क्या तीन स्पेशल स्ट्रीम इसमें पाई जाती है। एक होता है S T D I N होता है रीड करने के लिए इनपुट को कीबोर्ड से। अगर पूछा जाए कौन कौन सी स्पेशल फाइल स्ट्रीम होती है, एक एस टी डी आउट होती है स्क्रीन पर आउटपुट दिखाने के लिए, और एरर को देखने के लिए एस टी डी एरर होती है। उसके बाद में आप एक एग्जांपल और समझना चाहते हैं तो देखिए एक और समझा देता हूँ। एफ प्रिंट एफ आपने कहा तो एस टी डी आउट कर दिया, मतलब सीधा आप स्टोर उसको करवा रहे हैं। इसी तरह से आप एफ स्कैनएफ भी कर सकते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया था। चलिए ये एक तरह से वैल्यू आपकी लेगा 15, उस वैल्यू को प्रिंट करेगा, कोई एरर नहीं आएगी। नेक्स्ट देखिए इसी तरह से अगर हम लोग इसको दिखाना चाहते हैं तो इस तरह से ए डॉट आउट करके डेटा को इनपुट लेगा। बेसिक फाइल ऑपरेशन अगर आप लोग बात करते हैं तो फाइल को ओपन करना, रीड करना, राइट करना और लास्ट में क्लोज करना, ये हमारे काम होते हैं। फाइल pointer एफपी आपने लिया, एफपी बराबर ओपन करते हैं। एफपी एक फाइल का pointer होता है और यहाँ पे आप फाइल का नाम देते हैं। एफ ओपन से फाइल को ओपन करते हैं, आर का मतलब रीड पढ़ने के लिए, डब्ल्यू का मतलब लिखने के लिए, ए का मतलब अपेंड करने के लिए। अगर आपने आर कहा है तो केवल रीड मोड है, डब्ल्यू राइट मोड है, ए अपेंड मोड है, एक तरह से मतलब जितना हो चुका उसका आगे और लिख सकते हैं। आर बी मतलब बाइनरी के अंदर रीड मोड है, डब्ल्यू बी ये इसी तरह से बी जब लग गया हो तो बाइनरी मोड आ गया। आर प्लस का मतलब रीड और राइट दोनों मोड हो गए, मतलब अगर फाइल एग्जिस्ट नहीं करती तो क्रिएट नहीं कर पाएगा, जबकि डब्ल्यू प्लस क्रिएट भी कर पाएगा और फिर पढ़ भी पाएगा इसको। तो ए प्लस भी होता है रीड और अपेंड मोड इसको आप बोलते हैं। आर प्लस बी भी होता है, रीड और राइट बाइनरी मोड में होता है। आर प्लस बी लिखा, देखिए डब्ल्यू प्लस बी है, ओपन बाइनरी फाइल में करता है रीड राइट मोड में, और उसी के अकॉर्डिंग वो काम कर रहा है। अब देखिए नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो एक एग्जांपल आपके सामने ही है। स्कैनएफ आपने किया एक फाइल के नाम को, एफ ओपन करके उस फाइल को ओपन आपने किया। नेक्स्ट जो चीज है एफ क्लोज आप करते हैं। अभी मैंने दो मिनट पहले ही बताया था, दोबारा से फिर बता रहा हूं कि फाइल को ये क्या कर देगा, क्लोज आपके कर देगा। और एफ ई एफ भी एक pointer, आपको function के नाम याद रखने हैं ताकि आप MCQ इजीली कर सके, फाइल जब तक एंड ना हो जाए। रीड और राइट हो गया, जैसे गेट सी करेक्टर को लेने के लिए एक करेक्टर को एक समय में रीड करेगा, एफ गेट सी फाइल से करेक्टर को रीड करेगा, गेट सी एच ए आर के इक्वल होता है। पुट सी का मतलब फाइल में करेक्टर को एक करेक्टर को राइट करेगा और फाइल pointer का यूज करेगा। एफ पुट सी का मतलब उस फाइल के अंदर उस करेक्टर को दिखा देगा। इसी तरह से एफ प्रिंट एफ हो गया, स्कैन एफ प्रिंट एफ हो गया, फाइल का नाम आप देते हैं।
Sort dot C data structure के लिए आप यूज कर सकते हैं, रीडिंग राइट और अपेंड के लिए यूज कर सकते हैं। कुल मिला के एक फाइल का नाम जो है स्ट्रिंग है, उसमें हम लोग दो पार्ट रखते हैं, एक प्राइमरी पार्ट उसका फाइल का नाम होता है और फिर उसका मोड होता है। इसी तरह से अगर बात करें वापस function की तो देखिए गेट सी कैरेक्टर को रीड करता है, पुट सी राइट करता है, एफ प्रिंट एफ सभी प्रकार के डेटा को फाइल में स्टोर करता है, एफ स्कैन एफ सभी प्रकार के डेटा को फाइल से प्राप्त करता है, गेट डब्ल्यू नंबर को रीड करता है, पुट डब्ल्यू नंबर को राइट करता है। तो ये क्या है, आपने गेट सी करके फाइल pointer से एक एक करके आप देखिए कैरेक्टर ले रहे हैं, पुट सी से भी ले रहे हैं, आप एफ पुट सी लिखे चाहे एफ गेट सी लिखे या सिंपल गेट सी लिखे, कोई उससे फर्क नहीं पड़ रहा है। देखिए गेट कैरेक्टर आपने लिखा, कब तक डेटा को एक्सेस करेगा, जब तक क्या ना हो जाए, एंड ऑफ फाइल ना हो जाए। पुट सी से उस कैरेक्टर को एफ वन फाइल में डालता रहेगा, write a character to input file. File को आपने क्लोज किया, वापस से फाइल को ओपन किया, फिर गेट सी किया फाइल को कब तक, जब तक एंड ऑफ फाइल ना आ जाए, और उसको एक एक करके कैरेक्टर को प्रिंट करता रहे। नेक्स्ट है एफ स्कैनएफ के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप फाइल का pointer लिखने के बाद जितने भी प्रकार के आपके डेटा है, percentage D, percentage F, I और एफ, दोनों प्रकार के डेटा को ये फाइल के अंदर लिख सकता है। इसी तरह से एफ स्कैनएफ क्या करेगा, फाइल से डिफरेंट टाइप्स के डेटा को एक्सेस कर सकता है। गेट डब्ल्यू क्या होता है, गेट डब्ल्यू होता है नंबर को एक्सेस करेगा। तो आपने एफ पी टू कहा तो गेट डब्ल्यू होता है नंबर को फाइल से एक्सेस करना, पुट डब्ल्यू होता है फाइल में नंबर को स्टोर करवाना। कब तक, जब तक एंड ऑफ फाइल ना आ जाए। चलिए ये एक एग्जाम्पल है, इतना ज़्यादा डीपली तो हम लोग नहीं जाएंगे अभी, और उसके लिए मैंने अलग सी ppt और बना देंगे, केवल उससे प्रोग्राम प्रोग्राम रखेंगे। जो जो एरर आ सकती है एंड ऑफ फाइल होने पे आ सकती है, फाइल ना मिले तब एरर आ सकती है, ये कुछ उसके एग्जाम्पल हो गए। एफ यू एफ मैंने आपको पहले भी बताया था, फाइल जब तक एंड ना हो जाए, और तो कोई हटके जो function है वो आप इसके नाम नाम याद करें। जैसे आपसे पूछा जाए रैंडम एक्सेस किस के द्वारा होता है, तो आप बताओगे एफ सी के द्वारा होता है। सर एफ सी क्या होता है, एफ सी के एक फाइल pointer होता है, वो क्या करता है, वो पोजीशन देता है, किसके अकॉर्डिंग देता है, बाइट नंबर के अकॉर्डिंग देता है। तो एफ सी में आप क्या कर सकते हैं, आप बाइट बाई बाइट पीछे भी जा सकते हैं, आगे भी जा सकते हैं, इस तरह से भी जा सकते हैं। एफ टेल क्या करता है, एफ टेल कर्सर की पोजीशन बताता है। रिवाइंड क्या करता है, रिवाइंड कर्सर को शुरुआत में भेज देता है। ये कुछ function होंगे जो आपको याद रखने हैं। अगर आप कमांड लाइन से काम करते हैं तो एक ज्यादातर ए आर जी सी होता है जो कि नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट को काउंट करता है, ए आर जी बी होता है जो फाइल के कैरेक्टर के नाम के लिए यूज में आता है।
और उसके बाद में ये हमारा कंप्लीट filehandling हो गया है। आज हमारा कंप्लीट कोर्स भी हो गया है इसके अकॉर्डिंग। और अगर ज़रूरत पड़ी तो कोई और नया वीडियो हम लोग बनाएंगे और फिर वापस से हम लोग MCQ इसके बेस पर करेंगे।